आप जैसे मारूती की इस कार का सेग्मेंट भी ऐसा है कि हर एक बायर की रीच में आने वाली है लगभा की 11 लाग के सेग्मेंट से लेके ये गाड़ी आपको 20 लाग के सेग्मेंट को टच कर रही है तो सारे तरीके के कस्टमर इसको रहेंगे जो compact SUV लेना चाहता था वो भी थोड़ी बड़ी गाड़ी ले पाएगा उसी के साथ जो ज़्यादा premium गाड़ी में नहीं जाना चाहता था उसका mileage से डर रहा था या फिर spare part या फिर reliability front है तो वो सोचेगा कि क्यों ना Grand Vitara जो आपकी automatic है या फिर जो इनकी hybrid है उसको भी चांस दिया जाए तो overall proportion wise product को ठीक बनाए गया कच्छे पक्के सब रस्ते में चली रहे है यह सारा रास्ता आपको बताएगा कि गाड़ी को अगर थोड़े कभी गाउं में या कच्छे रास्ते में ले जाएंगे तो गाड़ी कैसा बिहेव करेंगी अभी दख तो इसने अपना कंपोजर बनाया है कोई भी रैटलिंग वाली चीजें भी सुनाई नहीं दी इसमें और बाकी यहां पर एक पानी वाला एरिया टाइप का भी आ चुका है तो यह भी एक नधी टाइप कि आपके सकते नहर है जो की ओवर्फ्लो होते वे निकल रही है यह कुछ है अब यहां पर एक अफिल वाला सेक्शन आया है इसमें कितना यह पूश कर रही है तो यहां पर भी देखिए नहीं बहुत बढ़िया तरीके से अपना गेर मैंटेन कर रही है यह देख सकते थर्ड गेर लगानिक तक कोशिस कर रही है इसने थाउजन आर्पिम तक लाद दे जाती है और यह सारे खराब रास्ते अंतनर कैबिन में जितना साउंड है वह आप नुटिस करेंगे लेकिन कैबिन फुली साइलेंट आपको फील किया गिया है अब यह इसका आटोमेटिक वीरेंड है इसके बाद हम इसका मैन्वल और जो ऑल ग्रिप है उनको भी एक्स्प यहां पर अच्छा कासा एक आफ रोड पैस टाइप का हो गया है कच्छे में भी दालो के तो कोई शिकायत नहीं है बड़ा साइगी नहीं गाड़ी है बिल्कुल थोड़े गंदा होना इतना अच्छा नहीं लगता मीडिया कार है हर किसी को इसको ड्राइब करना है चड़ा बहुत इजी बनाता है आपके काम को तो उपर आपको आना है तो इतना एक्स लिटर आप दिंगे और गाड़ी जो अपनी लाइन अफ पाथ है उसमें चलते हुए चैरों में चलाना बहुत इजी लगेगा आपको इसमें अब जो मज़ा आपको इसकी मैनुवल में आएगा वो आटोमेटिक में जरूर आपको रहे जादा आजाते वे दिखेंगे बट उसके लिए फिर आप्शन है आपके बास कि आप इसको फिर से मैनुवल मोड में है और मोसली मालोटी की कार्स में बहुत कम चांस होते हैं कि कुछ आप सेग्मेंट वाइस देखा जाए तो नेगेटेव आपको मिले क्योंकि में चीज इंजन आपके सामने होता है वो रिलाबिल्टी वाइस तो ट्राइन टेस्टेड है और इस गाड़ी के परफॉमेंस को बिलकुल मैच कर रहा है जो परफॉमेंस आपको चाहिए अब जिनने टर्बो पेट्रॉल का इंतजार था कि और बूस्ट कुछ परफॉमेंस उसे दी जाए तो वो शायद अभी नहीं आई है अब वो तो आज में इसका उटमेटिक चला रहा हूं इसका मैन्वल अगर आप यूज का यूज नहीं करना है तो वहां पर उसको पसंद करेंगे तो यह कुछ है अपना वर्डिक्ट की आप एक आटमेटिक कार चाते थे जो की एक रिलैबल ब्रैंड के थ्रू आए तो आप इसको ले सकते है और आपकी क्या रहा है इस गाड़ी के आपर वो भी और बिल्ट कॉलिटी भी ओन प्रॉपर ठीक लग रही है इसकी तो मिलता है इसी और नई वीडियो के साथ उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी सब कुछ अपना एक वर्डिक्ट मैन आपको दिया है कि किसे साब से गाड़ी का पैकेज आपके सामने लाएगिय झाल की आपके सात्रा रही है कि सब आपके सामने प्रॉय सə झाल को वीडियो लाएगियो नई आफमा थे ए पतो दो गाड़ियो की मैने पना की प The